आज हम बनाएँगे सूजी का लड्डू। सिर्फ दो चीज़ों से मज़ेदार और टेस्टी सूजी का लड्डू बनाएँगे। यदि आप कह सकते हैं तो आप इसे हेल्दी भी बोल सकते हैं और मिनटों में बनेगा। तो चलिए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम कढ़ाई में घी डालेंगे, वो भी ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा डालेंगे। सूजी डालेंगे और इसे गोल्डन होने तक भूनेंगे। मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। इसे भूनते हुए आठ से दस मिनट हो गए हैं और अब हम इसमें डालेंगे खोया, जो हमने घर पर बनाया हुआ था। यदि आप चाहो तो रेडीमेड ले सकते हैं। इसमें ना मिलाकर बढ़िया से मैश करेंगे, क्योंकि खोआ जो है ना वो सूजी में अच्छे से मिक्स हो जाए। फिर हम डालेंगे चीनी। स्वाद और सेहत के अनुसार चीनी डालिए, थोड़ी सी ड्राई फ्रूट्स डालिए, थोड़ी सी नारियल का बुरादा डालिए। यदि आपको ड्राई फ्रूट्स पसंद ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं। सब कुछ बढ़िया से मिक्स करेंगे। थोड़ी सी ऊपर से घी भी ऐड कर सकते हैं। गैस को ऑफ करेंगे और इसे ठंडा नहीं होने देना है। जब ये हल्का गर्म हो तभी इसको हम लड्डू बना लेंगे हाथों से। और यदि बहुत ज़्यादा गर्म हो तो हाथ में थोड़ा सा पानी लगाएँगे, इससे ना हाथ जलेगा नहीं। और उसे हम गर्मा गर्म लड्डू का शेप बना लेंगे। छोटा बड़ा जैसा भी आपको पसंद हो लड्डू का शेप बने। आप इसे भोग भी लगा सकते हैं भगवान के लिए, गेस्ट आए तब भी बना सकते हैं, फेस्टिवल त्यौहार पे बना सकते हैं, होली दिवाली सभी त्यौहार पे बना सकते हैं। और इसे डेली खाने के लिए आप आसानी से बना सकते हैं जब भी कुछ मीठा खाने का मन करे। तो चलिए मिलते हैं फिर से नए video में, तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, यदि आप हमारे पेज को फॉलो करेंगे तो इसी तरह के नए नए video आपको मिलते रहेंगे। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thanks for full watching. Bye bye, take care.